नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। Abhinetri nanda का वो एहसान जिसे इंडस्ट्री के bharat kumar यानी manoj kumar कभी चुका नहीं पाए। जी हाँ दोस्तों, 1972 की फिल्म shor तो आप लोगों को याद ही होगा और इस फिल्म में गीत था, गीत के बोल हैं ek pyar ka nagma hai। जी हाँ, ये गीत आज भी लोग बहुत ही ज़्यादा सुनते हैं और फिल्म भले ही बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाए हो, लेकिन इसके संगीत ने लोगों का दिल छू लिया था और इस फिल्म को manoj kumar ने डायरेक्ट किया था और उनके साथ इसमें जया बच्चन और nanda जैसे कलाकार भी थे। और इस फिल्म से जुड़ा एक दिलचस्प किस्सा आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। बात 70 के दशक की है जब manoj kumar इस फिल्म की कहानी लिख चुके थे। फिल्म के लिए कास्टिंग की जा रही थी और फिल्म के लिए सभी कलाकार तो मिल गए, लेकिन shor में manoj kumar की पत्नी का रोल करने को कोई तैयार नहीं हो रहा था। और चूँकि ये छोटा सा रोल था इसलिए इस रोल को करने को कोई एक्ट्रेस तैयार नहीं थी, लेकिन रोल बहुत ज़रूरी भी था। इस बात से परेशान manoj kumar को उनके किसी दोस्त ने उस ज़माने की मशहूर abhinetri nanda से बात करने की सलाह दी, लेकिन manoj kumar इस बात से झिझक रहे थे कि रोल छोटा है और nanda जी बड़ी स्टार, वो भी शायद इसके लिए ना कह दे। खैर, manoj kumar जी अपने मन की खातिर nanda जी से मिलने चले गए और उनके घर पहुंचकर manoj kumar ने रोल ऑफर किया और साथ में ये भी बात बताई कि इससे पहले कई अभिनेत्री इस रोल को करने से इनकार कर चुकी है। nanda जी को रोल पसंद आ गया और वो एक शर्त पर इसे करने को राज़ी हो गई, वो ये कि इस फिल्म का वो बिना किसी फीस लिए करेंगी। ये शर्त सुन manoj kumar साहब हैरान भी रह गए और खुश भी हुए। तब उन्होंने nanda जी से वो वादा किया था कि वो किसी ना किसी रूप में उनका ये एहसान ज़रूर चुकाएंगे। और फिल्म रिलीज हुई और जया बच्चन के साथ ही nanda जी के किरदार को भी लोगों ने खूब सराहा। और बाद में manoj kumar साहब अपने दूसरे काम में व्यस्त हो गए और nanda जी भी बिजी हो गई। इस तरह manoj kumar उनका ये एहसान कभी नहीं चुका पाए और इस बात का उन्हें आज भी मलाल है। और manoj kumar से जुड़े ऐसे किस्से यहाँ आप सुन सकते हैं। और इसी तरह की जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वाचिंग करने के लिए।